नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई video में। आज की इस video में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं गाड़ी के बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में, वो है गाड़ी के tyres. अब सभी को पता है नॉर्मली गाड़ियों में चार tyres एंड स्टेपनी देखने को मिलती है इंडिया में। एंड एक चीज़ काफ़ी सारी गाड़ियों में कॉमन, मतलब सभी में तो नहीं बोल सकते, लेकिन काफ़ी सारी गाड़ियों में कॉमन ये रहती है कि जो आपका बाहर वाला जो टायर आता है, मतलब कि जो चार डिफ़ॉल्ट टायर आते हैं और जो स्टेपनी का टायर आता है, उनमें लगभग एक से दो इंच का डिफरेंस रहता है। लेकिन आज की इस video में हम बात ये करने वाले हैं कि आपके जो टायर के ऊपर मार्किंग्स होती हैं वो आप कैसे पढ़ सकते हैं। अब वो एक दो तीन चार नंबर और कहीं कुछ कहीं कुछ वैसा लिखा हुआ, तो उनका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, वो कैसे आपके काम आ सकती हैं day to day daily life में, एंड उनसे आप लोग अपनी गाड़ी के बारे में क्या जान सकते हैं, वो हम इस video में देखने वाले हैं। सो, मेरे पास है ये tata tiago एंड इसमें ये जो टायर आपको दिख रहे हैं बाय डिफ़ॉल्ट कंपनी से जो टायर आए थे वही टायर इसमें लगे हुए हैं। अपोलो कंपनी के हैं चारों टायर, इनफैक्ट पांचों टायर जो हैं इसमें अपोलो कंपनी के हैं। एंड इसमें क्या क्या मार्किंग्स हैं वो अब हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम एक टायर पकड़ पकड़ लेंगे कोई सा भी। सो, मैंने ये फ्रंट का ये टायर पकड़ लिया है, इन चारों टायर सेम होंगे। सबसे पहले आपको टायर में नीचे की तरफ आपको यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ गाड़ी लेते समय या टायर लेते समय देखना है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मस्ट इम्पोर्टेंट ये कि आपको यहाँ पर टायर की मैन्युफैक्चरिंग डेट ये यहाँ पर जो लिखी हुई दिख रही है कुछ इस तरीके से हर टायर में लिखी हुई होती है, ये देखनी है। अब फॉर एग्जांपल ये वाला जो टायर है ये आठ ज़ीरो आठ एक नौ ये यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये है ना कि ये आठवां मंथ है बल्कि eighth week zero eight eighth week of two thousand nineteen ये वाला टायर मैन्युफैक्चर हुआ है। तो कहीं ना कहीं इससे एक चीज़ ये भी हमें पता लग जाती कि भाई जो गाड़ी की जेन्युइन मैन्युफैक्चरिंग है जो कंपनी दे रही है वो भी इसी के आसपास होगी। तो जी हाँ, 2019 मॉडल ही ये tata tiago का XZ वेरिएंट है, तो ये चीज़ हमको यहाँ से देखने को मिल जाती है। दूसरा ये I S I certificate, तो ये एक क्वालिटी को बताता है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं आउटसाइड और इनसाइड, तो ये प्रॉपर हर टायर पे मेंशन रहता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। कुछ टायर ऐसे आते हैं जिन्हें कि आप अंदर बाहर कहीं भी मुंह करके लगा दो चल जाते हैं, लेकिन जो नहीं चल पाते उन पर प्रॉपरली मेंशन रहता है कुछ इस तरीके से कि ये आउटसाइड का टायर है। अगर उस तरफ की बात करूँगा तो ये प्रॉपर इसमें लिखा हुआ रहेगा कि ये इनसाइड का टायर है। तो जब भी आप टायर रोटेशन वगैरह करेंगे तो इस तरीके से आप इस चीज़ को ध्यान में रख करके करें। बाकी स्टील रेडियल रेडियल टायर है ये, जो कार्स आती हैं ज़्यादातर सब में रेडियल टायर ही देखने को मिलती है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। और अगली चीज़ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर रेडियल और ट्यूबलेस टायर है ही करके यहाँ पर बाहर ऑलरेडी मेंशन है। यहाँ पर कंपनी का नाम अपोलो, ये तो काफ़ी ज़्यादा बेसिक सी जानकारी है। एंड सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग सा एक टर्म जो लगता है वो ये वाला रहता है। यहाँ पर जो आप देख सकते हैं एक सौ पचहत्तर पैंसठ आर चौदह। अब ये कहाँ क्या चीज़ होती है, ये थोड़ी सी कंफ्यूजिंग रहती है। मुझे पता है आप लोगों में से काफ़ी लोगों ने गैस कर लिया होगा कि भाई एक सौ पचहत्तर पैंसठ आर चौदह, तो एक मिनट आप थोड़ा सा गैस कर लिया, अच्छी बात है, लेकिन समझ लीजिए क्या होता है। 175 एक्चुअली टायर की ये वाली जो विड्थ देख रहे हैं आप ऊपर की, ये होती है और एम एम में होती है। एंड 65 एक्चुअली ये 65 ये जो आपको लिखा हुआ दिख रहा है ये एम एम में नहीं होता है, बल्कि 175 का 65 परसेंट, मतलब कि 175 डिवाइडेड बाय 65 इंटू 100 जब आप करेंगे तो इस टायर की आपको प्रोफाइल, जिसे बोलते हैं ना हाई प्रोफाइल टायर या लो प्रोफाइल टायर, तो जितना टायर पतला होगा आपका, जितनी हाइट कम होगी वो उतना हाई प्रोफाइल होगा एंड <clears throat> सॉरी लो प्रोफाइल होगा, एंड जितना मोटा होगा वो उतनी हाई प्रोफाइल का होगा। सो 65 जो है काफ़ी नॉर्मल इंडियन रोड कंडीशन के हिसाब से काफ़ी ठीक परसेंटेज है। एंड अगर हम इसे कैलकुलेटर से कैलकुलेट करें तो हमें ये वाला जो टायर की हाइट है यहाँ से यहाँ तक की वो एम एम में मिल जाएगी। बाकी आर फोर्टीन का मतलब अब आर को यहाँ पर रेटिंग्स मान लेते हैं कई कई लोग, लेकिन रेडियल टायर है या ऐसा कुछ, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आर का प्रॉपर मतलब है रिम साइज आपका। और अगर रेडियल टायर यहाँ पे प्रॉपर अलग से मेंशन रहता है, रेडियल होता है तो रेडियल, ट्यूबलेस है तो यहाँ पर ट्यूबलेस भी अलग से लिखा हुआ है। तो आर का मतलब यहाँ पर रिम एंड 14 इंचेस में आपको यहाँ पर डायामीटर लिखा हुआ दिख जाता है। ये देखिए आर फोर्टीन, तो 14 क्या है, यहाँ से लेकर के पूरी नीचे तक की, यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये इसका डायमीटर। एंड अगर रेडियस की बात करें तो जस्ट हाफ सेवन सेंटीमीटर इस पूरे रिम का आपको रेडियस देखने को मिल जाता है। अब ये 82T ये क्या चीज़ आती है, तो ये max load and max speed जो है ये टायर जितना झेल पाएगा ये वो चीज़ होती है। तो 82 का मतलब ऐसा नहीं है कि ये बयासी किलो वजन झेलेगा। 82 का मीनिंग यहाँ पर ये है कि एक चार्ट आता है, मैं आपको वीडियो में ऊपर की तरफ शो कर दूंगा और उसमें आप ये रेटिंग्स देख सकते हैं। 82 का सीधा सीधा मतलब है कि ये जो टायर है ये साढ़े चार सौ के जी वजन झेल सकता है। अब साढ़े चार सौ के जी कैसे, आ, उससे ज़्यादा ही झेल जाएगा, लेकिन ये एक उसकी एवरेज सी वैल्यू है। आ, अपने आप में गाड़ी का जो वजन है वही हज़ार बारह सौ के जी होता है एंड उसके ऊपर ये साढ़े चार सौ के जी झेल जाएगा। एंड टी का मतलब इसकी स्पीड रेटिंग के आसपास है। तो यहाँ पर सामने की तरफ मैं आपको एक चार्ट शो कर दूंगा, उसमें टी स्पीड रेटिंग बोले तो 190 के आसपास जो है ये टायर स्पीड आराम से झेल सकता है, उतनी तेज़ी चल सकता है, इसको कोई दिक्कत नहीं आएगी।
बस हरते आप में दम होना चाहिए, हिम्मत होनी चाहिए गाड़ी उतनी चलाने की। एंड मैं नहीं रिकमेंड करता बिल्कुल भी कि भाई गाड़ी आप उतनी तेज़ चलाओ। बाकी यहाँ पर भी कुछ कुछ चीज़ें लिखी हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वही सारी चीज़ें same again and again mention कर रखी है। एंड यहाँ पर अगर आप बहुत ही बारीक लिखा हुआ है, I don't know camera capture कर पाएगा या नहीं, लेकिन max load single 475 K G eight two fifty K P S cold, पता नहीं क्या लिखा हुआ है। तो एक टायर आपका 475 के जी के आसपास वजन झेलने की काबिलियत रखता है। एंड यहाँ पर हवा वगैरह कितनी आपको टायर में डालनी है ये भी आपको टायर पर ही मेंशन हो जाता है। अब इस तरफ अगर आप देखें यहाँ पर तो ट्रेड वेयर 300, तो इसका जो थ्रेड है इसकी क्वालिटी कितनी क्या है वो यहाँ पर लिखा हुआ रहता है। तो 300 एक काफ़ी अच्छी क्वालिटी का टायर माना जाता है। एंड ट्रैक्शन भी लिखा हुआ है, तो अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हो ट्रैक्शन बी, तो ट्रैक्शन बी का मतलब होता है ट्रैक्शन जो गाड़ी ज़मीन से जितनी पकड़ बना पाता है चिकनाई वगैरह में जैसे भी, तो वो ट्रैक्शन की रेटिंग्स होती हैं जनरली डबल ए फिर ए फिर बी एंड सी। तो डबल ए जो ऑफ रोडिंग टायर्स होते हैं उनकी ट्रैक्शन जो एबिलिटी है वो होती है, वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलते हैं। और ये जो कार्स में आपको सेडान, हैचबैक, जो नॉर्मल कार में आपको हाईवे टायर से जो देखने को मिलते हैं, उनका मतलब यही होता है कि ये ऑफ रोडिंग के लिए नहीं है, एक नॉर्मल ठीक ठाक ट्रैक्शन आपको ये प्रोवाइड करा देते हैं। बाकी टेम्परेचर की अगर बात करें तो 190 की स्पीड पर जाने के बाद ये टायर कितना क्या हीट हो पाएगा उतना ये आराम से झेल लेगा अगर इसमें डिसेंट लोड भरा हुआ हो तो। इसकी रेटिंग भी यहाँ पर टेम्परेचर भी दी गई है। तो ये ओवरऑल टायर की जो इन्फॉर्मेशन है कुछ वो हमें टायर पर ही लिखी हुई मिल जाती है एंड इनसे हम काफ़ी सारी चीज़ें पता लगा सकते हैं। अब यहाँ पर जो पीएसआई है गाड़ी में टायर में हवा कितनी रखनी चाहिए, ये मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जनरली कहाँ लिखा हुआ रहता है। तो ये आपकी गाड़ी में जैसे ड्राइवर साइड का जब आप डोर खोलते हैं तो तो यहाँ पर आपको फ्रंट एंड रियर टायर में, तो फ्रंट में 33 पी एस आई, पीछे में thirty P S I, two point three bar, ये जो भी यूनिट है ये इतना कुछ आपको टायर भरवाना रहता है। अब भाई एक नॉर्मल सी बात मैं आपको बताऊं कि बाहर की तरफ जब <laughs> मार्केट में जाएंगे तो ये पीएसआई वाला सिस्टम बहुत कम देखने को मिलता है और जनरली हम 32 पीएसआई को ही जो बाहर वाले मीटर होते हैं उनसे भरवा लेते हैं, लेकिन थोड़ा एक दो का फ़र्क रहता है। एक्चुअली पीएसआई एक यूनिट या दो यूनिट ज़्यादा ही रहता है मेरे हिसाब से। तो टियागो वाले जितने भी भाई बहन हैं उनको मैं बताना चाहता हूँ कि आप अपनी गाड़ी में आगे में 32, पीछे में 30, 31 या 32 के अराउंड इतनी कुछ हवा अपने बाहर वाले से भरवा के रखा करें।
एंड वो आपकी गाड़ी के लिए अच्छा भी रहेगा। एंड हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि जो टायर है, कई बार लोग माग मान लेते हैं कि भाई <laughs> टायर रखे रखे ख़राब नहीं होते, तो ये मैन्युफैक्चरिंग जो डेट है टायर की वो ज़रूर देखें। एक्चुअली टायर रखे रखे ख़राब होते हैं एंड एक बहुत बड़ा मिथ है, हर टायर की जो लाइफ है वो लगभग आठ से दस साल के लगभग होती है रखे रखे। अगर चलाओगे तो आप चाहो तो साल भर में ख़त्म कर दो, चाहो तो तीन चार पाँच साल में आराम से ख़त्म हो ही जाते हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग डेट ज़रूर देख करके लें, जब आप ले रहे हो उसी मंथ की मैन्युफैक्चरिंग डेट उस टायर की होनी चाहिए। सो उम्मीद है भाई आप लोग को वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा एंड इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।